हेलो डियर फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन में। फ्रेंड्स, बात करते हैं भारतीय पशुपालन विभाग भर्ती 2022 की। ऐसे दें INTERVIEW 100% सिलेक्शन होगा। INTERVIEW में इन बातों का रखें ध्यान और INTERVIEW में क्या पूछा जाएगा, तो इन सभी चीज़ों को देखने के लिए आप वीडियो में बने रहिए। फ्रेंड्स, बात करते हैं पशुपालन विभाग भर्ती की। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को मैंने लगभग पाँच महीने पहले अपलोड किया था और आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये वही वीडियो है कि भारतीय पशुपालन विभाग भर्ती और ऐसे दे INTERVIEW सौ परसेंट सिलेक्शन और INTERVIEW में क्या-क्या पूछा जाएगा, प्रश्न कहाँ से आएंगे, कार सैलरी, आयु। इसके लिए मैंने पाँच महीने पहले वीडियो ये अपलोड किया था और इस पर लगभग जो है इक्यानवे सौ से ऊपर व्यूज हैं, लगभग दस हज़ार व्यूज इसमें जो है कुछ टाइम में हो जाएंगे। तो इस प्रकार से जो है आप देख सकते हैं। तो उस वीडियो पर काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि मैम बता दीजिए क्या भर्ती जो है फेक है या मतलब भर्ती गवर्नमेंट जॉब है या प्राइवेट जॉब है, क्या INTERVIEW देने जाना है या नहीं जाएं, INTERVIEW को छोड़ दें। तो उन सभी चीज़ों को इस वीडियो में देखेंगे। फ्रेंड्स, यदि आपको जानना है कि INTERVIEW को किस प्रकार से देना है तो आप जो है पिछला वाला वीडियो देख लें, उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और इसके साथ साथ INTERVIEW में क्या पूछा जाएगा। और अब बात करते हैं कि क्या भर्ती फेक है, INTERVIEW देने जाएँ या नहीं। तो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से यही कहना चाहेंगे कि भर्ती फेक नहीं है। जो लोग ये कह रहे हैं कि भर्ती फेक है, तो भर्ती फेक नहीं है, भर्ती रियल में है। और इसका INTERVIEW आपको देने जाना है या नहीं जाना है, ये सवाल काफ़ी लोगों ने कमेंट करके किया है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से कहना चाहेंगे, यदि अभी तक आपके पास कोई जॉब नहीं है तो आप INTERVIEW को देने ज़रूर जाएं। और यदि INTERVIEW में किसी भी प्रकार का आपसे पैसा मांगा जा रहा है तो आप इस प्रकार की जॉब में पैसा ना दें, क्योंकि ये गवर्नमेंट जॉब नहीं है और गवर्नमेंट जॉब होती है तब भी आपको पैसा नहीं देना चाहिए। INTERVIEW यदि आप देने जा रहे हैं तो आपको INTERVIEW देना चाहिए, लेकिन यदि आपके पास इससे पहले कोई जॉब है, भले ही प्राइवेट जॉब है, तब आप इसका INTERVIEW देने ना जाएं, क्योंकि यहाँ पर आपको एक टारगेट पूरा करना होता है, आपको डेली वर्क करना होता है, उस टारगेट को पूरा करना होता है, नहीं तो आपको जॉब से निकाल दिया जाएगा। ये हकीकत है, ये रियल है और काफ़ी लोगों ने इस बारे में कमेंट भी मुझे किया है, तो ये सच है। यदि आप टारगेट पूरा नहीं करते हैं तो आपको जॉब से निकाल दिया जाता है और जो भी कंपनी जो भी डिसाइड करेगी उस हिसाब से आपको कार्य करना होता है। तो फ्रेंड्स, भर्ती फेक नहीं है, भर्ती जो है प्राइवेट जॉब है, गवर्नमेंट जॉब नहीं है। INTERVIEW आपके पास यदि कोई जॉब नहीं है तो आप INTERVIEW देने जा सकते हैं। इसके साथ साथ फिर भी यदि आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। उस वीडियो पर बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया और ज़्यादातर लोगों का यही कमेंट था कि मैम क्या INTERVIEW देने जाएँ या नहीं जाएँ। तो फ्रेंड्स, यही आपसे फिर कहेंगे कि यदि अभी तक आपके पास कोई जॉब नहीं है तो आप ज़रूर INTERVIEW देने जाएँ। वहाँ जॉब है, सैलरी मिलती है, सब कुछ होता है, लेकिन आपको टारगेट पूरा करना होता है, आपको अपने टारगेट के जो कंपनी टारगेट देती है उस हिसाब से काम करना होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं और बस भर्ती फेक नहीं है। जो लोग ये कहते हैं कि भर्ती फेक है तो वो लोग गलत कमेंट करते हैं। और काफ़ी लोगों ने कमेंट ये भी किया है कि मुझे जॉब से निकाल दिया गया है, ये जॉब आप कुछ नहीं देते हैं। तो ये सारी चीज़ें ऐसा कुछ नहीं है, आप इन चीज़ों पर बिलीव ना करें। Thank you.